दोस्तों नमस्कार, स्वागत और अभिनंदन है आप लोगों का एक बार फिर से हमारे YouTube चैनल में। मैं हूं आचार्य एस के तिवारी। बात करेंगे 2025 के वार्षिक राशिफल में। आज की वीडियो में जानेंगे मकर राशि का वार्षिक भविष्यफल कैसा होगा, मकर राशि वालों के लिए धन की स्थिति, स्वास्थ्य, नौकरी, भाग्य, वैवाहिक जीवन, प्रेम जीवन और सामाजिक स्थिति में क्या बदलाव देखने को मिलेगा। दोस्तों साल 2024 के 12 माह की समय अवधि लगभग पूर्ण होने जा रही है और दिसंबर के बाद यह वर्ष समाप्त हो जाएगा। ज्योतिष गणनाओं के आधार पर वर्ष 2024 पूर्ण रूप से शनि के प्रभाव क्षेत्र में रहा। अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में 30 साल बाद प्रवेश करने वाले न्याय के देवता शनिदेव अब कुंभ राशि से निकलकर अगले वर्ष यानी मार्च 2025 में देवगुरु बृहस्पति की राशि मीन में प्रवेश कर जाएंगे। ऐसे में वर्ष 2023 से वर्ष 2024 तक शनि के कारण पूरी दुनिया के साथ हर जातक का जीवन प्रभावित रहा। अच्छे और बुरे दोनों ही फल प्राप्त होते रहे। विशेष रूप से कुंभ, मकर, मीन, मकर, कुंभ, मकर, मीन, कर्क, वृश्चिक राशि के जातकों पर शनि की साढ़े साती और ढैया का प्रभाव देखने को मिला। यह वर्ष न केवल उथल पुथल वाला रहा बल्कि कई बड़े परिवर्तन भी कर गया। राहु, केतु और देवगुरु बृहस्पति के गोचर का भी प्रभाव वर्ष भर दिखाई दिया। इधर राजनीतिक, सामाजिक और धार्मिक बदलावों के बीच यह वर्ष पारिवारिक और निजी जीवन को बदलने वाला रहा। नवंबर माह, दिसंबर माह लगभग बीतने को है और दिसंबर के बाद तीन सौ पैंसठ दिनों का यह चक्र अपनी समाप्ति की ओर होगा। ऐसे में ज्योतिष गणनाओं के आधार पर स्वाभाविक जिज्ञासा हर आम और खास व्यक्ति के भीतर होती है कि आखिर नया साल हमारे लिए कैसा होगा। प्रत्येक वर्ष की तरह इस साल भी हम अपने दर्शकों के लिए बारह राशियों के आधार पर नए साल में होने वाले ग्रह परिवर्तनों और नए साल के ग्रह गोचर के प्रभाव को वार्षिक राशिफल में प्रस्तुत कर रहे हैं। वर्ष 2025 में जनवरी से लेकर दिसंबर माह तक के भविष्य फल को यहाँ विस्तार से बताया जा रहा है। यह राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्र राशि का अर्थ है कि आपकी पत्रिका या जन्म कुंडली में चंद्रमा जहाँ स्थित होते हैं वही राशि आपकी चंद्र राशि है। दोस्तों यह राशिफल सटीक ज्योतिषी गणना के आधार पर तैयार किया गया है। हालांकि ज्योतिष एक जटिल और बृहद गणनाओं वाला विषय है। तो आइए जानते हैं मकर राशि के लिए 2025 का वर्ष कैसा रहेगा। सबसे पहले बात करेंगे जनवरी का महीना आपके लिए क्या लेकर के आया है। दोस्तों मकर राशि के जातकों के लिए जनवरी का महीना लाभकारी और सुख शांति वाला रहेगा। संघर्ष के पश्चात कुछ लाभ होने की संभावना है। धन लाभ के साथ ही धन खर्च होने के भी योग बनेंगे। क्रोध और वाणी पर नियंत्रण बनाए रखें। सोच समझकर निर्णय लेना होगा। पारिवारिक मामलों में बिजी रहेंगे। छोटी यात्राओं के योग दिखाई पड़ रहे हैं। अपने शारीरिक स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना होगा। अपने ऊपर अधिक भरोसा रखें, दूसरों के बहकावे में न आएं और इस दौरान आलस्य का पूर्णतः त्याग करें। आर्थिक मामलों में पूंजी निवेश करने से लाभ होने की संभावना है। घर में भौतिक सुख संसाधनों की वृद्धि होगी। खासकर नृत्य, चलचित्र, संगीत आदि के प्रति अभिरुचि उत्पन्न होगी। सगे भाई बहनों के साथ आपका व्यवहार अच्छा रहेगा। भूमि, भवन, वाहन आदि खरीदने के लिए समय अनुकूल है। साथ ही आपके हृदय में कठोरता की भावना उत्पन्न हो सकती है। विद्यार्थियों के लिए यह माह अध्ययन की दृष्टि से अच्छा रहेगा, किंतु अधिक परिश्रम करने की आवश्यकता है। प्रेम संबंध के क्षेत्र में असमंजस की स्थिति उत्पन्न हो सकती है। संतान पक्ष के साथ थोड़े मतभेद रहेंगे। कोर्ट कचहरी के मामलों में सफलता प्राप्त होगी। पति पत्नी के मध्य तालमेल बना रहेगा।
धार्मिक कार्यों में मन कम लगेगा। व्यापार से जुड़े लोगों को व्यवसाय में अच्छी उन्नति प्राप्त हो सकती है। नौकरी कर रहे लोगों को इस दौरान अत्यधिक परिश्रम भी करना पड़ सकता है। बात करें अगर फरवरी महीने की तो मकर राशि के जातकों के लिए यह महीना उन्नति कारक रहने वाला है। लंबे समय से चली आ रही परेशानियों का अंत हो सकता है। आप किसी शुभ कार्य का शुभारंभ भी कर सकते हैं, जिससे आपके मन में प्रसन्नता होगी। समाज के उच्च प्रतिष्ठित लोगों से संपर्क स्थापित होने की संभावना है। साथ ही आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। संगीत, नृत्य, कला आदि के क्षेत्र में आपकी रुचि उत्पन्न होगी। इससे मन में प्रसन्नता भी बनी रहेगी। इस दौरान आपके घर में भौतिक सुख संसाधनों की वृद्धि होगी, मित्रों की ओर से सहयोग की वृद्धि होगी। आर्थिक स्थिति में अच्छा सुधार दिखाई दे रहा है। आपकी मीठी वाणी के कारण लोग आपसे काफी प्रभावित होंगे। किसी पर अधिक विश्वास करने के बजाय अपने पर अधिक विश्वास करें। साथ ही संपत्ति के क्रय विक्रय के लिए गृह स्थिति सामान्यतः है, अच्छी है, किंतु सोच समझ कर ही क्रय विक्रय करें। जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं लेना है। साथ ही माता पिता का साथ बना रहेगा, समाज में मान प्रतिष्ठा बनी रहेगी। प्रेम प्रसंग में एक दूसरे के मध्य परस्पर विश्वास में वृद्धि होगी। संतान पक्ष की भावनाओं का आदर करना चाहिए। विरोधी पक्ष के विरोधी पक्ष के विरोध की प्रवृत्ति से बचना होगा। व्यापार में अचानक से लाभ के मौके प्राप्त होंगे। आपकी नौकरी में आपका सम्मान बढ़ेगा। बात करेंगे मार्च के महीने के बारे में तो मकर राशि के जातकों के लिए यह महीना बहुत अच्छा रहेगा। आपको मान सम्मान की प्राप्ति होगी। किसी के बहकावे में नहीं आना चाहिए। अपनी बुद्धि विवेक से निर्णय करें। सगे संबंधियों के साथ अच्छा तालमेल बनाकर चलना होगा। आर्थिक मामलों में दशा अच्छी रहेगी। आपके मित्रों से भी आपको फायदा होगा। लाभकारी योजनाओं में पूंजी निवेश करने से लाभ होने की संभावना है। आपके आत्मबल में वृद्धि होगी। पहले से चली आ रही कुछ परेशानियों का अंत होगा। विदेश जाने के योग दिखाई दे रहे हैं। आपके विरोधी आपके कार्यों में विघ्न उत्पन्न कर सकते हैं, इसलिए आपको सावधान रहना होगा। अपनी कमाई तो होगी, आपकी कमाई तो होगी, लेकिन इसके साथ आपके खर्चे भी होंगे। आपको अपने पैसों का उचित स्थान पर उपयोग करना चाहिए। साथ ही अपने पराक्रम से कोई नया कार्य करने के योग बनेंगे। संपत्ति के क्रय विक्रय के लिए ग्रह स्थितियां सामान्य रूप से लाभदायक हैं। इस दौरान परिश्रम का उचित फल प्राप्त होगा। प्रेम प्रसंग के क्षेत्र में एक दूसरे के बीच आकर्षण बढ़ेगा। संतान पक्ष की तरफ से चिंताएं कम होगी। पति पत्नी एक दूसरे का ध्यान रखें। व्यवसाय करने वाले लोगों के व्यापार में उतार चढ़ाव वाली स्थिति बनी रहेगी। नौकरी करने वाले लोगों को समझदारी से कार्य करना होगा। बात करें अगर अप्रैल के महीने की तो मकर राशि के जातकों के लिए यह महीना मिश्रित फलयुक्त रहने वाला है। सामान्य रूप से धन लाभ होता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन संघर्ष के पश्चात ही आपके कार्य संपूर्ण होंगे। स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा। किसी प्रकार की बड़ी बीमारी होने की संभावना कम है। इष्ट मित्रों से भी कुछ सहयोग प्राप्त होगा। कार्य क्षेत्र के संबंध में सोच समझकर निर्णय लीजिए। जमा पूंजी में वृद्धि होगी। सामान्य पूंजी निवेश कर सकते हैं। परिवार के सदस्यों के साथ तालमेल बना रहेगा। इस दौरान वाणी पर नियंत्रण रखें। बिना सोचे समझे कुछ भी ना बोलें। आपके भाई बहनों के साथ मिलकर काम करेंगे तो आने वाले समय में आपको अच्छा फायदा होगा। धैर्य और पराक्रम से कार्य करना चाहिए। यात्राओं के योग बनेंगे। संपत्ति के क्रय विक्रय के लिए यह महीना बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन जल्दबाजी नहीं करनी है। माता पिता के साथ संबंध अच्छे बने रहेंगे। समाज में प्रतिष्ठा में वृद्धि होने की संभावना है। विद्यार्थियों के लिए यह माह अच्छा नहीं कहा जा सकता। अध्ययन के प्रति आपको अपनी रुचि उत्पन्न करने की आवश्यकता होगी। इस दौरान प्रेम संबंधों में कड़वाहट उत्पन्न हो सकती है। कोर्ट कचहरी के मामलों में आपको सतर्कता बरतनी होगी।
शत्रु पक्ष से सावधान रहना होगा। गृहस्थ जीवन में पति पत्नी एक दूसरे की आवश्यकताओं को ध्यान में रखें। धार्मिक क्रियाकलाप, पूजा पाठ आदि में आपका मन लगा रहेगा। व्यापार करने वाले लोगों को संयम पूर्वक व्यवहार करना उचित रहेगा। नौकरी करने वाले लोगों को अपने क्रोध पर नियंत्रण रखना होगा। बात करें अगर मई के महीने की तो मकर राशि के जातकों के लिए यह महीना उन्नति और लाभकारक रहने की संभावना कम ही दिखाई दे रही है। संघर्ष के साथ आपके कार्य आपके बनेंगे। अगर आप योजना बनाकर कार्य करेंगे तो आने वाले समय में इसका फायदा आपको जरूर दिखाई देगा। आपके कार्य क्षेत्र और व्यवसाय में आपको सुधार दिखाई दे सकता है। आपके जीवन में धन के प्रवेश करने के रास्ते भी खुलने वाले हैं। आपको आर्थिक लाभ होगा। सरकार से मिलने वाली परेशानियां इस समय दूर हो जाएंगी और आपके स्वास्थ्य में भी सुधार दिखाई देगा। पैसों से जुड़े जितने भी लेन देन हैं उसमें आपको सावधानी रखनी चाहिए। किसी अच्छे कार्य में अपने पैसे को खर्च करें, किसी को उधार ना दें। आर्थिक मामलों में सफलता प्राप्त होने की संभावना है। अपने व्यक्तित्व में निखार लाने का प्रयास करें। अच्छे व्यवहार शैली का परिचय दें। सगे भाई बहनों का सहयोग आपको प्राप्त होता रहेगा। इस दौरान अपने आत्मविश्वास को कम न होने दें। संपत्ति को खरीदने और बेचने के लिए स्थितियां अच्छी नहीं है। माता पिता के साथ मतभेद उभर सकते हैं। विद्यार्थियों के लिए अध्ययन की दृष्टि से अच्छा रहेगा, किंतु पढ़ाई पर अधिक ध्यान देने की आवश्यकता है। संतान पक्ष की भावनाओं को समझने का प्रयास करें। कोर्ट कचहरी के मामलों में खर्चा बढ़ सकता है। साथ ही धार्मिक कृत्य, पूजा पाठ, ध्यान में मन कम लगेगा। व्यवसायिक क्षेत्र में कार्यरत लोगों को व्यापार में संघर्ष करना पड़ सकता है। नौकरी करने वाले लोगों को संयम रखना पड़ेगा। अगर जून महीने की बात करें तो मकर राशि के जातकों के लिए यह महीना सुख समृद्धि कारक रहने वाला है। आपको पूर्व में किए गए कार्यों का लाभ प्राप्त होने की संभावना है। अपने मित्रों से आपको लाभ होगा। अपने महत्वपूर्ण कार्यों को दूसरों के भरोसे ना छोड़ें, स्वयं करने का प्रयास करें। योजनाबद्ध तरीके से कार्य करने में सफलता प्राप्त होगी। आपका पैसा अपने पास बचाकर भी रखें। बहुत सारा पैसा एक जगह निवेश ना करें। सभी लोगों को अपनी कमजोरी ना बताएं। लोग आपकी कमजोरी का गलत फायदा भी उठा सकते हैं। इस दौरान आपके जो भाई बहन हैं वह आपको अच्छा सहयोग करने वाले होंगे। परिवार के सदस्यों के साथ तालमेल में कमी आ सकती है। साहस और धैर्य का संतुलन आपको बनाए रखना होगा। भूमि भवन के क्रय विक्रय के लिए प्रयासरत रहें, सफलता प्राप्त होगी। कई नवीन संपत्ति भी खरीद सकते हैं। माता पिता का व्यवहार आपका सहयोग करने वाला रहेगा। समाज में मान प्रतिष्ठा का भी ध्यान रखना चाहिए। विद्यार्थियों के अध्ययन के प्रति रुचि बढ़ सकती है। अतिरिक्त परिश्रम से सफलता मिलेगी। प्रेम प्रसंग में एक दूसरे की भावनाओं का आदर करना चाहिए। कोर्ट कचहरी के मामलों में स्थितियां आपके पक्ष में होने की संभावना दिखाई दे रही है। व्यापार करने वालों के लिए स्थिति अच्छी रहेगी। बात करें अगर जुलाई के महीने की तो मकर राशि के जातकों के लिए यह महीना सुख और उन्नति कारक रहेगा। सभी ओर से उन्नति और लाभ के संकेत प्राप्त होंगे। आपके समीप के स्थान की यात्राएं होने के योग दिखाई दे रहे हैं। इष्ट मित्रों के साथ सावधानीपूर्ण व्यवहार करें। अधिक विवाद वाली स्थितियों से बचें। स्वास्थ्य ठीक रहेगा। किसी नवीन कार्य के संबंध में भाग दौड़ करनी पड़ सकती है। परिवार के सदस्यों के साथ तालमेल बनाकर रखने से लाभ होगा। अच्छे कार्यों में पूंजी निवेश कर सकते हैं। जमीन जायदाद आदि में पूंजी लगाने से भविष्य में लाभ प्राप्त होने की अच्छी संभावना है। सगे भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा। धैर्य के साथ काम करना होगा।
संपत्ति का क्रय विक्रय कर सकते हैं, लाभ होने की संभावना है। इस दिशा में आपके प्रयास करने चाहिए। साथ ही समाज में मान प्रतिष्ठा बनी रहेगी। अपनी सोच को सकारात्मक रखें। विद्यार्थियों के लिए अध्ययन की दृष्टि से लाभदायक रहेगा, किंतु पढ़ाई के प्रति अधिक जागरूक रहने की आवश्यकता है। प्रेम संबंधों में संयम से काम लें, अत्यधिक तर्क वितर्क से बचें। संतान पक्ष की ओर से परेशानी होने की संभावना है। आपके शत्रु आपका कुछ बिगाड़ नहीं पाएंगे। जीवन साथी के साथ स्नेह बना रहेगा। धार्मिक कृत्य पूजा पाठ आदि में मन लगा रहेगा। कार्य क्षेत्र में अचानक से लाभ होने की संभावना है। अगर अगस्त महीने की बात करें तो मकर राशि के जातकों के लिए यह महीना शुरुआत में काफ़ी अच्छा रहने वाला है। आपको अच्छा आर्थिक लाभ दिखाई देगा। अपने कार्य क्षेत्र पर अधिक ध्यान दें। विवादास्पद मामलों में अत्यधिक ना उलझें तो ही आपके लिए अच्छा रहेगा। स्वास्थ्य संबंधी छोटी मोटी समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं, अतः स्वास्थ्य का ध्यान रखें। अपने बुद्धि विवेक से कार्य करें, किसी के बहकावे में ना आए। आत्मविश्वास को बनाए रखें। आर्थिक मामलों में अधिक सतर्क रहने की जरूरत होगी। आय के साथ खर्च भी उसी अनुपात में होने की संभावना है। आपके अच्छे व्यवहार के कारण आपको लोगों की सहानुभूति प्राप्त होगी। सगे भाई बहनों के साथ तालमेल बनाए रखें तो ही आपके लिए अच्छा रहेगा। मिलजुल कर कार्य करने से लाभ होगा। संपत्ति के क्रय विक्रय के लिए समय अधिक अनुकूल नहीं है। इस संबंध में शीघ्रता से निर्णय न लें। माता पिता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। अपने मनोबल को मजबूत बनाए रखें। समाज में आपकी मान प्रतिष्ठा के प्रति सावधान रहना होगा। विद्यार्थियों के लिए यह माह अध्ययन के लिए अच्छा सिद्ध होगा। अधिक परिश्रम करने से अच्छी सफलता प्राप्त होगी। प्रेम प्रसंग में एक दूसरे के प्रति आकर्षण बढ़ सकता है। संतान पक्ष की ओर से विशेष परेशानी की संभावना कम है। पति पत्नी के रिश्तों में मधुरता बनी रहेगी। पूजा पाठ आदि में रुचि बनी रहेगी। व्यापार करने वाले लोगों को अच्छा फायदा होगा। नौकरी करने वाले लोगों को इस दौरान परिश्रम कुछ ज़्यादा करना पड़ सकता है। अगर सितंबर महीने की बात करें तो मकर राशि के जातकों के लिए यह महीना कुछ कठिनाइयों वाला रहेगा। बनते कार्यों में आपके रुकावटें आ सकती हैं। अधिक भावुकता में आकर किसी पर आंख बंद कर विश्वास ना करें। किसी महत्वपूर्ण कार्य पर धन खर्च हो सकता है। पेट से जुड़ी कोई बीमारी हो सकती है, बुखार भी आ सकता है, इसलिए अपने स्वास्थ्य का आपको ध्यान रखना होगा। अपने शरीर में किसी भी प्रकार के आलस को ना आने दें। जमा पूंजी धन को सोच समझ कर खर्च करें। अच्छे व्यवहार के कारण लोग आपको पसंद भी करेंगे। आर्थिक स्थिति को अच्छी बनाने के लिए आपको बहुत अधिक परिश्रम भी करना होगा। छोटी हीन भावनाओं को अपने अंदर ना आने दें। अच्छी सोच विकसित करें। नवीन भूमि, भवन, वाहन आदि खरीदने के लिए समय शुभ नहीं है। इस संबंध में सोच समझकर निर्णय लेना अच्छा रहेगा। विद्यार्थियों के लिए अध्ययन की दृष्टि से अनुकूल रहेगा। प्रेम प्रसंग में एक दूसरे के प्रति तालमेल में कमी आ सकती है। संतान पक्ष की ओर से कुछ चिंतित रहेंगे। कोर्ट कचहरी के मामलों में खर्च हो सकता है। वैवाहिक जीवन में पति पत्नी के बीच मध्य वैचारिक मतभेद उत्पन्न हो सकते हैं। नौकरी करने वाले लोगों के लिए समय अच्छा है, तरक्की हो सकती है। अगर अक्टूबर महीने की बात करें तो मकर राशि के जातकों के लिए यह महीना आर्थिक दृष्टिकोण से अच्छा नहीं रहेगा। आपकी जितनी कमाई होगी उससे अधिक आपके खर्च हो सकते हैं, इसलिए आपको किसी से उधार भी लेना पड़ सकता है, परंतु जहां तक हो ऋण लेने से आपको बचना होगा। व्यर्थ के विवाद आज से बचें। अपनी वाणी पर संयम रखें। सोच विचार कर अपनी वाणी का प्रयोग करें। पहले से सोचे हुए कार्य बनने की संभावना है। अधिक पूंजी निवेश करें। स्थिति के अनुसार कार्य करें।
इस दौरान पारिवारिक दायित्व बढ़ सकता है। आंखों की देखभाल करते रहें, अपने भाई बहनों से सुकून सहयोग मिलेगा। आपके साथ उनके साथ कार्य करने से लाभ होने की संभावना बनेगी। नवीन संपत्ति खरीद सकते हैं जिनका भविष्य में अच्छा लाभ प्राप्त होने की संभावना है। समाज में मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। प्रेम प्रसंग में छोटी छोटी बातों को लेकर विवाद हो सकता है। संतान पक्ष के साथ संबंध बहुत अच्छे नहीं रहेंगे। शत्रु पक्ष के गुप्त षड्यंत्र के प्रति आपको सावधान रहना होगा। पति पत्नी के बीच सहयोग बना रहेगा। व्यवसाय के क्षेत्र में लोगों को संघर्ष भी करना पड़ सकता है। नई नौकरी चाहते हैं तो नई नौकरी मिल सकती है। बात करें नवंबर के महीने की तो मकर राशि के जातकों के लिए यह महीना मिश्रित फल देने वाला रहेगा। आपकी आय अधिक होगी, आपके कार्य संपूर्ण होने में विलंब हो सकता है। कोई भी निर्णय सोच समझ कर लें, क्रोध पर नियंत्रण रखें, संयमित व्यवहार को अपनाना होगा। विदेश यात्रा होने की संभावना है। अपने ऊपर विश्वास रखिए, अपने मन को भ्रमित न होने दें। अत्यधिक शारीरिक और मानसिक श्रम से बचें। इस दौरान दूषित भोजन और दूषित जल से बचना होगा, नहीं तो आपको स्वास्थ्य संबंधी समस्या उत्पन्न हो सकती है। संगीत, पर्यटन आदि के प्रति आकर्षण उत्पन्न होगा। भाई बहन आपको धन के माध्यम से सहायता करेंगे। भूमि, भवन, वाहन आदि खरीदने के लिए स्थिति अच्छी बनी हुई है। माता पिता का भी इस दौरान सहयोग प्राप्त होगा। समाज में आपकी मान प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। विद्यार्थी वर्ग की पढ़ाई के प्रति रुचि कम हो सकती है, मन भ्रमित हो सकता है। प्रेम प्रसंग में भावनात्मक लगाव में कमी महसूस हो सकती है। संतान पक्ष की उन्नति को लेकर थोड़े परेशान रहेंगे। विरोधी पक्ष से षड्यंत्र की संभावना है। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। व्यवसायिक क्षेत्र में जो भी लोग काम कर रहे हैं उनके व्यवसाय में उतार चढ़ाव वाली स्थिति रहेगी। आपके सीनियर आपके आपसे प्रसन्न रहेंगे। आने वाले समय में आपको प्रमोशन भी दिया जा सकता है। बात करें मक, आखिरी महीने दिसंबर के महीने के बारे में तो मकर राशि के जातकों के लिए यह महीना मिला जुला रहेगा। आपको अपने कार्य क्षेत्र पर अधिक ध्यान देने की आवश्यकता है। समय के मूल्य को समझें, उसे नष्ट ना करें। विरोधियों के प्रति सतर्क रहें। महीने के अंत में आपको अधिक लाभ और उन्नति दिखाई दे रही है। उच्च प्रतिष्ठित व्यक्तियों से लाभ प्राप्त हो सकता है। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। मित्रों के सहयोग से सामान्य लाभ होने की संभावना बनी हुई है। आपकी यात्राएं होगी और उन यात्राओं से आप काफ़ी आनंद भी लेंगे। इस दौरान आपके घर में धार्मिक और मांगलिक कार्य होने की संभावना है। आर्थिक लाभ भी प्राप्त हो सकता है। परिवार के विवादों को सुलझाने में आप रुचि ले सकते हैं। आर्थिक मामलों में सोच समझकर निर्णय लेना चाहिए। कुछ रुका हुआ धन प्राप्त होने की संभावना है। साथ ही भाई बहनों के साथ तालमेल बनाए रखने से फायदा होगा। संपत्ति के क्रय विक्रय के लिए स्थितियां अच्छी हैं। समाज में मान प्रतिष्ठा बनी रहेगी। विद्यार्थियों का मन पढ़ाई में बेहतर तरीके से लगेगा। प्रेम संबंध में थोड़ी सी कड़वाहट उत्पन्न हो सकती है। संतान पक्ष की ओर से विशेष ध्यान दें। कोर्ट कचहरी के मामलों में खर्च बढ़ सकता है। दाम्पत्य सुखों में वृद्धि होगी। एक दूसरे के मध्य लगाव बढ़ेगा। किसी सुरम्य पर्यटन स्थल की यात्रा भी हो सकती है। कार्य क्षेत्र में अगर आप योजना बनाकर काम करते हैं तो आपको अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। तो मकर राशि के दोस्तों, ये था 2025 का आपका राशिफल। आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। जय श्री राम।